तो नमस्कार दोस्तों, वेरी गुड मॉर्निंग, स्वागत है आप सबका। चलिए ध्यान दीजिएगा दोस्तों, आज का ये वीडियो है इसको कंप्लीट देखना है। 6 जनवरी है आज और मैं हूं आपका सी एस देवी। चलिए पहला प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा शहर प्रदेश का एकमात्र शहर है जिसे वाटर प्लस शहर की श्रेणी में रखा गया है? यहाँ पर ऑप्शन है, देखते हैं। इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी है, रायपुर। ओके, चलिए देखते हैं डिटेल से, ध्यान दीजिए। याद रखिएगा कि केंद्र सरकार की ओर से करवाए गए जो है स्वच्छ सर्वेक्षण अवार्ड 2023 में रायपुर को वाटर प्लस शहर की श्रेणी में रखा गया है। और इससे पहले देश भर में 14 शहर वाटर प्लस की श्रेणी में आते थे, जिसके बाद दोस्तों अब रायपुर जो है 15वां शहर बन गया है। और रायपुर प्रदेश का जो है एकमात्र शहर है दोस्तों जिसे इस श्रेणी में जगह मिली है, ध्यान दीजिएगा। वहीं गार्बेज फ्री सिटी में रायपुर ने 5वां स्थान व दुर्ग शहर चौथा स्थान प्राप्त किया है। और इसके अलावा आपका अंबिकापुर को O D F plus plus के लिए चुना गया है। और गार्बेज फ्री सिटी के अंतर्गत अंबिकापुर, बिलासपुर और राजनांदगांव को 3 स्टार रेटिंग मिली है। वहीं याद रखने कि देश भर में एक बार फिर इंदौर शहर दोस्तों सफाई के मामले में पहला स्थान प्राप्त किया है। ओके, तो इतना कुछ है, ऐड करना है, याद रखिएगा। ओके, चलिए देखिए, South Asian Thai boxing championship में किसने स्वर्ण पदक जीता है? तो ऑप्शन यहाँ पर है, देखेंगे। करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए है, राजेश कुमार जी। ओके, चलिए देखते हैं, ध्यान दीजिए कि यही है साउथ एशियंस है ना थाई बॉक्सिंग चैंपियनशिप में श्री राजेश कुमार ने स्वर्ण पदक जीता है और इसके लिए उन्हें सम्मानित किया गया है, ठीक है, मुख्यमंत्री जी के द्वारा। और वह कोरबा जिले से है। ओके, और इस चैंपियनशिप का जो आयोजन है नेपाल के जो है काठमांडू में 27 से 29 दिसंबर 2023 तक किया गया, ठीक है, याद रखना है Rajesh Kumar. Okay, Thai boxing championship, ठीक है। चलिए ये अगला प्रश्न है, ध्यान दीजिए इसको। देखिए, प्रधानमंत्री पोषण शक्ति निर्माण मध्याह्न योजना के अंतर्गत वित्तीय वर्ष 2023-24 के लिए कितने करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं? यहाँ पर ऑप्शन है, देखेंगे। करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए है 76 करोड़। ओके, ध्यान दीजिएगा 76 करोड़। चलिए देखते हैं, ये डी पी आर सी जी से है। प्रधानमंत्री पोषण शक्ति निर्माण मध्याह्न योजना के अंतर्गत दोस्तों राज्य में याद रखना है वित्तीय वर्ष 2023-24 के लिए छिहत्तर करोड़ दो लाख नब्बे हज़ार रुपये की जो है तृतीय किस्त सिंगल नोडल एजेंसी के खाते में आवंटित कर दी गई है। और वही है कि लोक शिक्षण संचालनालय द्वारा जिलों को जारी तृतीय किस्त में से मटेरियल कास्ट के लिए तैंतीस करोड़ सतहत्तर लाख है ना इकतीस हज़ार रुपये रसोई, बाकी ये सब आप देख लीजिएगा, ठीक है, इसको है ना उतना नहीं है, ये याद रखना है कि कितने करोड़ रुपए जारी किए गए हैं, ठीक है, तृतीय किस्त में। ओके, चलिए ये अगला प्रश्न है हम लोग का। देखिए, मटनार बैराज किस नदी पर प्रस्तावित है? तो यहाँ पर ऑप्शन है, करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी है इंद्रावती। ओके, चलिए देखते हैं डिटेल से। तो यही है याद रखना है कि ये बस्तर जिला में है, इंद्रावती नदी पर दो बैराज जो है प्रस्तावित है जिसको पूर्ण होना है, ठीक है, हाल ही में चर्चा में रहा ये। और इंद्रावती नदी पर हज़ार करोड़ रुपए की लागत से दोस्तों दो बैराज बनाए जाएंगे, जिसमें एक क्या है देउरगांव है ना, और दूसरा जो है मटनार के समीप बनाया जाएगा, है ना। ये याद रखना है ये किस जिले में बनाया जाएगा, तो बस्तर जिला। किस नदी में, तो इंद्रावती नदी पर, ठीक है। इतना कुछ है, ऐड करिएगा। नेक्स्ट प्रश्न ये है, देखिए हाल ही में चर्चित सीपीएल, इसका पूरा नाम क्या है, तो ऑप्शन यहाँ पर है, ध्यान दीजिए इसको। करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए है छत्तीसगढ़ प्रीमियर लीग, ठीक है। तो आईपीएल के तर्ज पर दोस्तों छत्तीसगढ़ में भी है ना होगा क्रिकेट, याद रखना है सीपीएल। तो छत्तीसगढ़ स्टेट क्रिकेट संघ द्वारा दोस्तों इस वर्ष याद रखना है छत्तीसगढ़ प्रीमियर लीग मतलब सीपीएल क्रिकेट का आयोजन किया जाएगा। और सीपीएल में अंडर 19 से लेकर दोस्तों सीनियर वर्ग के खिलाड़ियों को मौका दिया जाएगा। और ये है कि इसी के तहत दोस्तों बीसीसीआई द्वारा अधिकृत इस प्रतियोगिता में श्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले क्रिकेटर्स को आईपीएल में सीधे एंट्री मिलेगा। ओके, तो ये याद रखना है फुल फॉर्म है ना सीपीएल का। ओके, और इसका जो है प्रश्न नहीं बन पाया है तो इसको आप ऐसे ही देख लीजिए कि देखिए कि राज्य योजना आयोग द्वारा दोस्तों प्रदेश की जो है तरक्की में जिलों के योगदान की रिपोर्ट जारी की गई है हाल ही में, और इसके अनुसार धमतरी जिला विकास के मामले में नंबर वन पर है, याद रखना है, ठीक है। धमतरी जिला को 100 में से 77 अंक मिले हैं और वहीं बालोद व रायपुर क्रमशः दूसरे व तीसरे स्थान पर है, याद रखना है कि वहीं 18 जिले जो है फ्रंट रनर बने हैं, ठीक है। यहाँ पर ये देख लीजिए, यहाँ पर न्यूज़पेपर का कटिंग है, कौन सा जिला है ना किस क्षेत्र में आगे है, ठीक है। तो गरीबी के मामले में देखिए, गरीबी हटाने के मामले में धमतरी, बिलासपुर व कांकेर क्रमशः है। भुखमरी में, भुखमरी बचाव में है ना सरगुजा, गरियाबंद, ये बिलासपुर, बाकी ये सब आप रेट करिएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। ये है देखिए निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र छत्तीसगढ़ में अनुसूचित क्षेत्र में शामिल नहीं है, तो ये हाल ही में चुनाव हुआ है, इसमें चर्चा में रहा ये। करेक्ट आंसर है दोस्तों option number D Janjgir Champa. Okay, तो ये है, देखते हैं, ध्यान दीजिएगा कि ये छत्तीसगढ़ में दोस्तों घोषित अनुसूचित क्षेत्र कौन कौन से हैं। सरगुजा जिला के अंतर्गत याद रखना है कि वर्तमान में जो है सरगुजा, बलरामपुर है ना, सरगुजा जिला ये आता है, ठीक है, सरगुजा संभाग का। वहीं कोरिया भी अनुसूचित क्षेत्र में है। बस्तर जिला के अंतर्गत दोस्तों याद रखना बस्तर संभाग का बस्तर, नारायणपुर, कोंडागांव, ओके, बस्तर जिला ये अनुसूचित क्षेत्र है। दंतेवाड़ा को याद रखना है, ठीक है, दंतेवाड़ा में दंतेवाड़ा, बीजापुर, सुकमा, ओके, कांकेर और ये कोरबा, जशपुर, ये अनुसूचित क्षेत्र है, ठीक है, याद रखिएगा, ध्यान दीजिएगा। और भी है कि जीपीएम है ना, गौरेला पेंड्रा मरवाही का आपका मरवाही, गौरेला वन, गौरेला टू ये अनुसूचित क्षेत्र है। बिलासपुर जिला का कोटा एरिया याद रखना है, ठीक है, कोटा एरिया याद रखिएगा, अनुसूचित क्षेत्र है। दुर्ग जिला याद रखना है, वर्तमान में जो है ये बालोद जिला के डोंडी है ना आदिवासी विकास खंड ये अनुसूचित क्षेत्र है। मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी जिले के चौकी, मानपुर व मोहला आदिवासी विकास खंड क्षेत्र ये अनुसूचित क्षेत्र है, ठीक है। गरियाबंद जिला के जो है गरियाबंद, मैनपुर व छुरा आदिवासी विकास खंड ये अनुसूचित क्षेत्र। धमतरी जिला के नगरी सिहावा आदिवासी विकास खंड अनुसूचित क्षेत्र, ठीक है। रायगढ़ जिला के धर्मजयगढ़ है ना, घरघोड़ा, तमनार, लैलूंगा और खरसिया आदिवासी विकास खंड ये अनुसूचित क्षेत्र है, ठीक है। ये सब ऐड करिएगा, पूछा जा सकता है एग्जाम में। ओके, ये वाला प्रश्न देखेंगे। देखिए, हाल ही में किस राज्य के सात उत्पादों को जीआई टैग प्रदान किया गया है? यहाँ पर ऑप्शन है, ध्यान दीजिए इसको। करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी है ओडिशा। ओके, चलिए देखते हैं। ध्यान दीजिएगा कि उड़ीसा राज्य के सात उत्पादों को दोस्तों जीआई टैग प्रदान किया गया है और इसमें उड़ीसा का जो है खजूर का गुड़ और ढेंकानाल मगजी, उड़ीसा की जो है सिमलीपाल काई चटनी, नयागढ़ का जो है कांटी मुंडी बैगन और कपड़ा गुंडा डुंगुरिया, याद रखना डुंगुरिया, कोंद कढ़ाई साल और कोरापुट का जो है काला जीरा चावल, लांजिया शौरा है ना, जिसको इडिटल भी बोलते हैं, ठीक है, इडिटल ये पेंटिंग शामिल है, ठीक है। और वही है कि उड़ीसा में अब तक जो है उड़ीसा राज्य के 25 उत्पादों को अभी तक जीआई टैग मिल चुका है। ओके, ये सब है, ऐड करिएगा इसको। देखिए, हाल ही में चर्चित लिमऊ राजा का संबंध किस जिले से है? तो ऑप्शन यहाँ पर है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। सही आंसर ऑप्शन नंबर ए है कोंडागांव। ओके, देखिए, हाल ही में केंद्रीय खेल मंत्री श्री अनुराग सिंह ठाकुर ने छत्तीसगढ़ के लिए कितने नए खेलो इंडिया सेंटर्स की स्वीकृति दी है? तो ऑप्शन यहाँ पर है, डीपीआरसीजी से है ये। करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी सात। ओके, देखिए, जनसंपर्क संचालनालय के नए आयुक्त सह संचालक का पदभार किसे दिया गया है? तो काफ़ी ट्रांसफ़र हुआ है, देख लेंगे, यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है। करेक्ट आंसर है option number A Shri Mayank Srivastava. Okay, चलिए देखिए, ग्राम पटेल को ब्रिटिश काल में किस नाम से जाना जाता था? तो इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये, न्यूज़पेपर के आधार पर है, ध्यान दीजिए, यहाँ पर ऑप्शन है। करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी है उपरोक्त सभी, तो मुकरडम और गौटिया शियान, ठीक है, तीनों कहा जाता था ब्रिटिश काल में, ध्यान दीजिए इसको, है ना। देखिए, प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना लागू करने वाला देश का पहला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा बना है? तो ऑप्शन यहाँ पर है, करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी है जम्मू कश्मीर। ओके, और ये वाला प्रश्न आप लोगों के लिए है, हाल ही में चर्चित चांग देवी मंदिर यह किस जिले में स्थित है? तो इसका जवाब आप लोग को देना है कमेंट्स बॉक्स में। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। इसका पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से। सपोर्ट करिए, शेयर करिए, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।